सभी दर्शकों का PunjabKesari.com में स्वागत है और मैं हूं आपके साथ खुशबू। आज 24 अप्रैल 2024 दिन बुधवार है। आज के panchang के अनुसार आज विक्रम संवत 2081 के चैत्र कृष्ण पक्ष की प्रथमा तिथि है। आज स्वाति नक्षत्र है और वालवकरण है, साथ ही सिद्धि योग है। आज चंद्रमा संपूर्ण दिन रात तुला राशि में रहेंगे। बिजनेस संबंधी यात्रा की बात करें तो आज पश्चिम और दक्षिण दिशा की यात्रा से लाभ उठाया जा सकता है। panchang के बाद पहले बात करते हैं आज के वास्तु टिप्स की। यदि आपको विदेश यात्रा करनी है तो घर में यह पता करें कि दक्षिण पश्चिम दिशा में कोई वास्तु दोष तो नहीं है। यदि ऐसा होगा तो विदेश यात्रा का योग आसानी से नहीं बनेगा। इसके अलावा उत्तर पश्चिम कोण अर्थात वायव्य में आपका रूम होना जरूरी है। इससे भी विदेश यात्रा शीघ्रता से होने की संभावनाएं बनती हैं। अब बात करते हैं आज के राशिफल की। कौन सी राशि के लोगों के लिए आज का दिन शुभ रहेगा और कौन सी राशि वालों को आज विशेष सावधानी रखने की जरूरत है, चलिए इस पर नजर डालते हैं। मेष राशि वाले लोगों को गोचर का बृहस्पति धन के मामले में बहुत अच्छा परिणाम दे सकता है। सुख सुविधाओं में बढ़ोतरी होगी। शनि के कारण होते हुए कामों में बाधा आ रही है। अधिक प्रयासों की आवश्यकता दिखाई देती है। वृषभ राशि वाले लोग समस्याओं को समझकर उसका निवारण करने की सोचे तो ज्यादा बेहतर परिणामों की आशा रख सकते हैं। सोचे गए कार्य समय पर पूरे होंगे। मंगल स्त्री पक्ष से मतभेद और तनाव पैदा कर सकता है। मिथुन राशि वाले लोग मंगलवार को प्रातः गुड़ का दान करें, इससे बिजनेस में भी लाभ होगा। स्थायी संपत्ति में इन्वेस्टमेंट हो सकता है। विरोधाभास और मतभेद के कारण समाज में प्रतिष्ठा को क्षति पहुंच सकती है। बेहतर होगा कि वार्तालाप में मधुरता बनाए रखें। कर्क राशि वाले लोगों के छोटे भाई बहनों को आर्थिक नुकसान हो सकता है या उनके करियर को लेकर कोई चिंता की बात सामने आ सकती है। स्थिरता का अभाव रहेगा, टकराव की स्थिति बन सकती है। यात्राएं होंगी लेकिन उनसे लाभ की संभावना कम है। सिंह राशि वाले लोगों को परिश्रम का लाभ मिलता रहेगा। संतान पक्ष से परेशानी दिखाई देती है, इस संबंध में ध्यान देना चाहिए। व्यापारी वर्ग के लिए समय काफी अच्छा है, नए संपर्कों का लाभ मिलेगा। व्यापार में नई वस्तुओं का समावेश संभव है। कन्या राशि वाले लोगों के लिए दोपहर बाद कोई रुका हुआ धन वापस आ सकता है। स्वास्थ्य ठीक रहेगा, बिजनेस यात्रा से भी लाभ होगा। मित्रों से मतभेद संभव है। परिजनों से भी व्यवहार करते समय सावधानी रखने की जरूरत है। बड़े भाई या बहन का कष्ट का योग बनता है। तुला राशि वाले लोगों को मंगल की खराब स्थिति उत्तेजित कर सकती है, इसीलिए व्यवहार में शालीनता बनाए रखें। भोग विलास की तरफ रुझान रहेगा। घर में स्त्रियों की योजनाओं के अनुसार खरीदारी हो सकती है। व्यापार में गतिमंदता रहेगी।
वृश्चिक राशि वाले लोगों के लिए आकस्मिक घटनाओं से मानसिक व्यथा उत्पन्न होगी। खर्च की अधिकता रहेगी। भाग्य पक्ष कमजोर बना हुआ है, इसलिए व्यापार में पूरी सावधानी से कार्य करना चाहिए। प्रेम और संबंधों में हताशा और निराशा का वातावरण रहेगा। धनु राशि वाले लोगों को सुगंधित वस्तुओं के इस्तेमाल से लाभ होगा। यात्राओं को अभी टालें तो बेहतर है। वाद विवाद से बचने की कोशिश करें। आत्मविश्वास की कमी का अनुभव होगा। खर्च की अधिकता रहेगी, लेकिन उसकी तुलना में आमदनी नहीं हो पाएगी। मकर राशि वाले लोगों को अभी अच्छे समय की ओर अधिक प्रतीक्षा करनी चाहिए। दाम्पत्य जीवन में मतभेद और परेशानी रहेगी। आपके लिए ये बेहतर होगा कि समझौता करके चले। हालांकि बिजनेस और आमदनी लगातार बढ़ने के योग है। kumb राशि वाले लोगों को सरकारी योजनाओं से भी लाभ की संभावना बनेगी। राशि स्वामी शुभ स्थिति में है, इसलिए व्यापार या नौकरी में उन्नति की संभावना रहेगी। शत्रु को परास्त कर पाएंगे। समाज में मान सम्मान की प्राप्ति होगी। घर में मांगलिक कार्य संभव है। मीन राशि वाले लोगों के लिए आज सगाई संबंधों में व्यवधान दिखाई देता है। जिस संबंध के लिए आप इच्छुक हैं उसके होने की संभावनाएं नहीं है। बिजनेस में किसी नए कार्य की शुरुआत हो सकती है। सरकारी योजनाओं का भी लाभ मिल पाएगा। आज के राशिफल में बस इतना ही। अगर आपके मन में आज के राशिफल से जुड़े कोई भी सवाल जवाब हैं तो कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं और ऐसी ही जानकारी के लिए बने रहें PunjabKesari.com के साथ।